जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के कुछ सैनिक समाचार हैं जो मैं आपको देना चाहूंगा। सबसे पहला पॉइंट देखिए, एसबीआई के ग्राहक व्हाट्सएप के जरिए भी हासिल कर सकते हैं pension स्लिप। एसबीआई ने शुरू करी सेवा। अधिक जानकारी के लिए एसबीआई साइट पर विजिट करें। दोस्तों SBI Bank की बहुत अच्छी पहल है, यानी दोस्तों व्हाट्सएप के थ्रू आप अपनी pension स्लिप देख सकते हैं। दोस्तों आपको कुछ डिटेल बताने की जरूरत होगी, तो अधिक जानकारी के लिए आप एसबीआई की साइट पर विजिट कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट देखिए, पीएम मोदी जी ने रोजगार मेले के तहत 71,056 नियुक्ति पत्र बांटे, केंद्र के कई विभागों में पक्की नौकरी। दोस्तों मोदी सरकार की ये अच्छी पहल है। जैसा आपको पता है कि आजकल बेरोजगारी बहुत चल रही है और इस बीच हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने लगभग 70,000 से ऊपर नियुक्ति पत्र बांटे और दोस्तों केंद्र में उनको विभागों में पक्की नौकरी दी है। अच्छी पहल है दोस्तों। आगे देखिए, 2023 का आगामी बजट कैसा होगा, कितनी रियायतें मिलेगी डिफेंस पेंशनर और सेवारत कर्मियों को। बजट से पहले होगी मीटिंग जिसमें 2023 में आने वाले बजट पर विशेष बातें रखी जाएंगी। जैसा आपको पता है कि हर एक साल बजट आता है, उसमें इतना अमाउंट तय होता है कि इतना इतना अमाउंट यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब देखने वाली ये बात है कि 2023 में किस तरीके से डिफेंस सिस्टम को यहाँ पे बजट दिया जाता है, कहां पर क्या कितना खर्चा होता है। तो दोस्तों इस मामले में पहले से कुछ मीटिंग्स होती हैं, उस मीटिंग में यह तय होता है कि आगे आने वाले टाइम में जो बजट निर्धारित होगा वो किस बेस पे होगा। दोस्तों आगे देखिए, नजदीक आ गई DLC एमएलसी सबमिट करने की डेट 30 नवंबर 2022 Last Date. सब पेंशनर ऑब्लिक फैमिली पेंशनर अपना life certificate सबमिट कर दीजिए ताकि नवंबर की pension बंद ना हो। दोस्तों एक बार फिर मैं आपको समझा रहा हूं, अगर आपने अभी तक अपना DLC MLC life certificate submit नहीं किया तो दोस्तों आप ड्यू डेट देखकर अपना life certificate सबमिट कर दीजिए ताकि आपको नवंबर की pension ठीक टाइम पे आपको मिल जाए। आगे समझते हैं दोस्तों, अब बात आती है दोस्तों OROP 2 की। 15 दिसंबर के बाद भी OROP 2 के लिए और इंतजार करना पड़ सकता है डिफेंस पेंशनर्स को। कैबिनेट अप्रूवल का इंतजार अभी भी पेंशनर को सरकार की तरफ से। दोस्तों जैसा आपको पता है कि अभी तक हमें कैबिनेट अप्रूवल नहीं मिल पाई है, जिसके तहत हमें OROP 2 और एरियर देखने को अभी तक नहीं मिला है। तो यहां पे अभी भी वेट हो रहा है कैबिनेट अप्रूवल का। कब हमें कैबिनेट अप्रूवल मिलेगी, कब सरकार फिर ऑर्डर निकालेगी, कब टेबल निकलेगी और कब एरियर मिलेगा। और दोस्तों ये जा सकता है 15 दिसंबर के बाद भी, क्योंकि यहां पे जो टाइम खत्म हो रहा है वो 14 से 15 दिसंबर के बीच खत्म हो रहा है सरकार का। क्या सरकार और आगे टाइम एक्सटेंड करेगी?
ये देखने वाली बात होगी। तो जरूरी नहीं है कि आपको 15 दिसंबर से पहले ही आपको OROP 2 और एरियर मिल जाए। लास्ट पॉइंट देखिए, पेंशनर की मांग है कि सरकार किश्तों में एरियर का भुगतान कर दे ताकि सरकार पर वित्तीय बोझ कम पड़े। दोस्तों कई पेंशनर कह रहे थे कि अगर सरकार इतना लेट कर रही है OROP 2 और एरियर देने में, तो यहां पर कुछ इंस्टॉलमेंट पे, कुछ किश्तों में एरियर बांट दे, कुछ किश्तों में कुछ पैसा दे दे। दोस्तों ये थोड़ा यहां पे मुश्किल हो सकता है, क्योंकि पहले तो हमें कैबिनेट अप्रूवल चाहिए, पहले तो हमें एक्सपेंडिचर पता होना चाहिए ना कि टोटल कितना खर्चा आ रहा है OROP 2 के लिए, एरियर के लिए। उसके हिसाब से अगर गवर्नमेंट चाहे तो वो किश्तों में भी आपको डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है पेमेंट। तो दोस्तों पेंशनर ऐसा बोल रहे थे कि हो सकता है कि गवर्नमेंट कुछ किश्तों में, यानी छोटा छोटा अमाउंट करके पेंशनर को एरियर के रूप में बांटे। तो दोस्तों ये तो आगे देखने वाली बात होगी, पहले देखते हैं कि कैबिनेट अप्रूवल हमें कब मिलती है, उसके बाद ही ये सब डिसाइड होगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ पॉइंट समझाए आज के सैनिक समाचार में। इसके रिगार्डिंग अगर आपको और कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.